और बात BBC के दूसरे Indian Sports Women of the Air Award की जिसके लिए इस बार पांच महिला खिलाडियों को नॉमिनेट किया गया है और ये खिलाडी है मनुभाकर, दूती चंद, कोने रुहमपी, विनेश फोगाट और रानी चेस के दुनिया के सबसे मशूर खिलाडियों में से एक है भारती शत्रंज खिलाडी कोने रुहमपी महज 15 साल के उम्र में ग्रांड मास्टर बनने वाली सबसे कम उम्र की महिला की लाड़ी बनकर ना केवल भारत में, बलकि पूरी दुनिया में उन्होंने अपना लोहा मनवाया देखे वीवी से समवादा था वंदना और प्रेम भूमिनाथन के रिपोर्ट इतनी कम उम्र में ग्रांड मास्टर बनने के बाद मुझसे लोगों की उमीदें बढ़ गई थी और एक लड़की होने के नाते, मुझे ये भी सुनना पड़ा कि क्या सच में मैं ग्रांड मास्टर बनने के लायक हूँ आंध प्रदेश की रहने वाली कुनी रूहमपी को चैस क्वीन में कहा जाता है बच्पन में ही शुरू हुई उनकी जैस शात्रा का खास रूसी कनेक्शन रहा है मैंने शुरुआत बहुत पहले कर दी थी, जब मैं किवल 6 साल की थी मेरे पिता शत्रंज खिलाडी है, मुझे ट्रेन करने के लिए उन्होंने अपनी लेक्चरर की नौकरी छोड़ दी थी उनका मकसद मुझे चैंपियन बनाने का था, इसलिए उन्होंने मेरा नाम हमपी रखा, जिसका मतलब है चैंपियन शत्रंज रूसी लोगों का खेल है, उनके नामों में U, V, Y होता है, तो उन्होंने मेरा नाम भी H, U, M, P, Y रख दिया और कहा कि मैं किसी रूसी खिलाडी से कम नहीं वर्ष 2002 में महज 15 साल एक महीने 27 दिनों की उम्र में ही हमपी उस समय की सबसे कम उम्र की महिला ग्रैंड मास्टर बन गई थी मैंने अंडर 10, अंडर 12 और अंडर 14 तीन विश्व युवा चैंपियनशिप जीते हैं और फिर महिला ग्रैंड मास्टर बन गई लंबे करियर के बाद हमपी ने 2016 में मेटर्निटी ब्रेक ली मा बनने के बाद कामबै किया और 2019 में वर्ड चैंपियन बन गई मेरी वापसी बहुत सफल नहीं रही कुछ महीनों के संघर्ष के बाद मैंने कुछ बड़े टॉर्णमेंट चीते 2019 में जब मैं विश्व चैंपियन बनी तब मेरी बेटी महस दो साल की थी उसे बस इतना पता है कि मैं शत्रंज खेलती हूँ और उसी के लिए सफर पर रहती हूँ जैस में टॉप पुरुष खिलाडियों को हरा पाना हम पी अपनी सबसे बड़ी उपलबधी मानती है कुछ ऐसे भी खिलाड़ी थे जो मेरे साथ खेलना नहीं चाहते थे मुझे महिलाओं की टॉर्नमेंट से ज्यादा पुरुषों की टॉर्नमेंट जीतने में मज़ा आता था उस वक्त मुझे अपने महिला होने पर गर्व महसूस होता था बिसात चैस की हो या जिन्दगी की हम पी मानती हैं कि हर दाफ पूरे दिल से खेलो और काम्याबी जरूर मिलेगी प्रेम भुमिनातन के साथ वंदना बीबीसी दिल्ली